bilaspur University से संबद्ध यहाँ पर जितने भी महाविद्यालय है और उसमें जितना भी कोर्स होता है, यहाँ पर आपका मेन एग्ज़ाम का आपका प्रवेश पत्र जारी हो गया है। तो उसको डाउनलोड करने के लिए आपको पहले ब्राउज़र में सर्च करना पड़ेगा bilaspur University करके। फिर आपको इस प्रकार से ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर दिखेगा। फिर आपको यहाँ पे फर्स्ट में जो ऑप्शन दिख रहा है क्विक लिंक का, इसमें क्लिक करना है। क्विक लिंक में ऐसे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे में दिखाई देगा ऑनलाइन सर्विस का, तो इसमें क्लिक करेंगे। ऑनलाइन सर्विस में क्लिक करने के बाद यहाँ पर थर्ड में ऑप्शन दिख रहा है, इसमें यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद इस प्रकार से आपको पेज दिखाई देगा। तो इसमें स्क्रॉल करके नीचे आ जाएंगे और यहाँ पर जो student login का यहाँ पे दिख रहा है, student login का, इसमें क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर अपना इसको डेस्कटॉप व्यू में ओपन कर लेंगे इस प्रकार से। फिर यहाँ पर आपको जो आपका एग्ज़ाम फॉर्म भरे थे तो जो आपका यूज़र नेम था उसको और यहाँ से पासवर्ड इसको फिल करके यहाँ पर साइन इन का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करके साइन इन हो जाना है। या फिर अगर आपको आईडी पासवर्ड भूल गए हैं तो यहाँ से आप फॉरगेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड इंटर करने के बाद लॉगिन हो जाएंगे, फिर आपको यहाँ पे सामने में ब्लिंक होता हुआ दिखाई देगा प्रिंट admit card का, यहाँ पे आप देख रहे होंगे नीचे में आपको दिख रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है। उसमें आप जैसे क्लिक करेंगे फिर इस प्रकार से आपको दिखाई देगा आपका कोर्स, फिर यहाँ पे आपको रोल नंबर शो होने लगेगा। फिर यहाँ से आपको सामने में दिखाई देगा यहाँ पर प्रिंट admit card का जो ऑप्शन है यहाँ पर आपको दिख रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप अपना admit card पीडीएफ फॉर्मेट में यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और आप चाहें तो यहाँ से डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हैं। और student login का जो पेज का लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। प्रिंट में क्लिक करने के बाद इस प्रकार से आपका आप जो है प्रवेश पत्र यहाँ पर आपको शो होने लगेगा। तो इसको यहाँ से आप पीडीएफ फॉर्मेट में सेव कर सकते हैं या डायरेक्ट प्रिंट भी कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आपका पूरा प्रोसेस रहेगा admit card डाउनलोड करने के लिए। रेगुलर प्राइवेट सभी कोर्स के लिए यहाँ पर आपका सेम प्रोसेस रहेगा। यहाँ पर आपको student login में क्लिक करके वहाँ से लॉगिन होना है, फिर वहाँ से अपना admit card प्रिंट कर सकते हैं।